Ajmer Khawaja dargah है जो आपको सभी को पता है, और ये एक महादेव का मंदिर था पूर्व में, जो कि बुलंद दरवाजा में और जो छतरी है उसकी, उसको प्रिमा फेसी आप देखोगे तो खुद पता चल जाएगा कि वो मंदिर का ही स्ट्रक्चर है। नीचे जहाँ कब्र बनी हुई है Khawaja की, वहां पर गर्भगृह है भगवान का, वहां शिवलिंग था।
दोस्तों, एक बहुत ही ज्यादा भयंकर और बुरी खबर सामने आ रही है। जी हां दोस्तों, अगर आज का मुसलमान जाग चुका है तो मैं उन्हें एक ऐसी खबर से रूबरू करवाने वाला हूं जिसको सुनने के बाद यकीनन आपको एक बहुत बड़ा सदमा लग सकता है और आपके पैरों तले से जमीन भी खिसक सकती है। इसलिए वीडियो को आप लोग पूरा आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, चाहे आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो, तमाम ही लोग इस वीडियो को देखने के बाद जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा शेयर करें ताकि जो भी Khawaja Garib Nawaz के चाहने वाले हैं उन तक यह वीडियो पहुंच सके। दोस्तों, आप जानते ही होंगे कि हमारे भारत देश के अंदर किस तरह से आज के वक्त में नफरत फैलाई जा रही है, भाई भाई को तोड़ने की कोशिश की जा रही है, जबकि इस देश के अंदर चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो, सभी मिलजुल के रहते हैं। लेकिन कुछ ही ऐसे नफरत पसंद लोग हैं जो कि लगातार भारत देश को तोड़ने की कोशिश में लगे हुए हैं और जो भारत देश को तोड़ने की कोशिश करता है वह इस देश का नागरिक तो दूर की बात है, वह इंसान भी नहीं हो सकता। जी हां दोस्तों, आपको बता देना चाहता हूं कि लगातार हमने देखा जो भी सरकार के नजदीक अवैध रूप से बनी हुई चीजें हैं, चाहे वह मस्जिद हो, दरगाह हो या फिर मदरसा हो, उन तमाम ही चीजों के ऊपर लगातार कार्रवाइयां हो रही हैं और यह सिलसिला लगातार जारी भी है। ऐसे में दोस्तों, आपको बता देना चाहता हूं कि अब Ajmer dargah यानी Khawaja Garib Nawaz की बारगाह, khawaja e hind की dargah को लेकर भी एक बहुत ही ज्यादा अफसोसनाक खबर निकलकर सामने आ रही है। नफरत पसंद लोग जो हैं वह अब बड़ी-बड़ी बारगाहों को भी टारगेट करने लगे हैं कि जैसा कि आपको बता देना चाहता हूं कि Maharana Partap sena जो है उन्होंने Rajasthan के जो मुख्यमंत्री हैं उनको एक लेटर लिखा है और यह बात कही है कि Khawaja Garib Nawaz की dargah की जांच होनी चाहिए, वहां पर भी मंदिर ही मिलेगा। जी हां दोस्तों, इस तरह का एक बहुत बड़ा दावा किया है, जबकि हम जानते हैं कि यह बारगाह सदियों पुरानी है और यहां से तमाम ही हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाइयों की आस्था जुड़ी हुई है। सच्चाई यह भी है दोस्तों कि इस दरगाह में करीब नब्बे परसेंट लोग जो हैं वह हिंदू जाते हैं और दस परसेंट मुसलमान जाते हैं। लेकिन तमाम हिंदू जब यहां जाते हैं तो उनकी आस्था तो जुड़ी हुई है, साथ ही साथ उनकी मन्नतें मुरादें भी यहां पूरी होती हैं। इसलिए हर साल लाखों की तादाद में यहां पर गैर मुस्लिम पहुंचते हैं। लेकिन दोस्तों, अब इसी दरगाह को तोड़ने की कोशिश में अब कुछ नफरत पसंद लोग लग चुके हैं। लेकिन वह यह बात भूल गए कि कुर्सी पर चाहे कोई भी बैठे, राजा तो मेरा Khawaja ही है।
जी हां दोस्तों, Khawaja Garib Nawaz सरकार के बैठाए हुए ऊंट ना उठा सके तो Khawaja Garib Nawaz की बारगाह को वो कैसे उखाड़ सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, चाहे लोग कितनी भी नफरत फैला लें, चाहे लोग कितनी भी कोशिशें कर लें, लेकिन इस देश के जो समझदार हिंदू हैं या समझदार मुसलमान हैं, वह कभी भी ऐसी चीज होने ही नहीं देंगे। यकीनन दोस्तों, ऐसे वक्त में आपको अमनो अमान और भाईचारा बना के रखना है, मोहब्बत का पैगाम देना है। और जो नफरत पसंद लोग हैं वह शोहरत के लिए और अपनी सीट को बनाए रखने के लिए यह तमाम चीजें कर रहे हैं। ऐसे में दोस्तों, हमें उन लोगों की बातों में नहीं आना है। ये वो चंद लोग हैं जो कि हर मजहब के अंदर पाए जाते हैं, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो। हर मजहब के अंदर दो चार परसेंट ऐसे लोग जरूर होते हैं जो कि देश को तोड़ने की कोशिश में लगे रहते हैं। ऐसे लोग इंसान हो ही नहीं सकते, क्योंकि मजहब नहीं सिखाता आपस में बेर रखना। हिंदी है हम वतन है, हिंदोसिता हमारा। जी हां दोस्तों, जो इस देश के नागरिक होगा वह अमनो अमान और भाईचारे की बात करेगा, कभी भी इस तरह से दूसरों के आस्था को तोड़ने की कोशिश नहीं करेगा, दूसरों की बारगाहों को तोड़ने की कोशिश नहीं करेगा। इसीलिए मुझे लगा कि आप तक यह बात जरूर जरूर पहुंचानी चाहिए। Pyare dosto, सच्चाई यह भी है कि इस दरगाह में हमारे भारत देश के प्रधानमंत्री हर साल चादर भिजवाते हैं, तो सोचिए कि हमारे भारत देश के प्रधानमंत्री की भी आस्था इस दरगाह से जुड़ी हुई है। साथ ही साथ दोस्तों, आपको यह भी बता देना चाहते हैं कि बड़े-बड़े सेलिब्रिटी जो हैं वह अपना काम शुरू करने से पहले यहां जाकर हाजिरी देते हैं, उसके बाद ही वो अपनी काम शुरू करते हैं और यकीनन उनको कामयाबी भी मिलती है। वहीं मैं आप सभी को यह भी बता देना चाहता हूं कि सच्चाई यह भी है कि तमाम जितने भी हमारे गैर मुस्लिम भाई हैं जो कि अमन पसंद हैं, जो कि भाईचारा चाहते हैं, वह इन बातों को सुनने के बाद यकीनन बहुत ज्यादा परेशान हैं कि बताओ किस तरह से नफरत फैला आई जा रही है। और यकीनन वह कभी नहीं चाहते कि Khawaja Garib Nawaz की dargah की इस तरह से जांच हो और इस तरह से वहां पर खुदाई वगैरह हो। लेकिन दोस्तों, अब बड़ी-बड़ी बारगाहों को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन मुसलमानों को यकीनन सब्र करना है। बेशक इन्नल्लाह माअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जो नफरत पसंद हैं वह कोशिशें करते रहेंगे, लेकिन अगर हम उनकी बातों पर ध्यान नहीं देंगे तो यकीनन यह लोग खामोश हो जाएंगे। हमें सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत का पैगाम देना है, किसी भी तरह से इनके बहकावे में नहीं आना है। हमें सिर्फ और सिर्फ भाईचारा देखना है और यकीनन इस देश की, की एकता की यही मिसाल है। मुझे उम्मीद है आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे। मेरे Pyare dosto, Khawaja Garib Nawaz की बारगाह कोई छोटी बारगाह नहीं है। जी हां दोस्तों, यह करामती बारगाह है, क्योंकि Khawaja Garib Nawaz सरकार की बारगाह कोई छोटी मोटी बारगाह नहीं है। तमाम ही मजहब के मानने वालों की यहां मुरादें पूरी होती हैं। अकबर बादशाह भी यहां आया था मुराद लेकर कि अल्लाह उसे एक बेटा अता कर दे, और अल्लाह ताला ने अकबर बादशाह को एक औलाद की नेमत अता फरमाई, यानी बेटा अता फरमाया। तो सच में यह बहुत बड़ी बारगाह है।
और हर साल यहां पर लाखों के तादाद में लोग पहुंचते हैं। ऐसे में चाहे लोग कितनी भी कोशिशें कर लें, Khawaja Garib Nawaz की बारगाह का वो बाल भी बांका नहीं कर सकते। हमें इंशाअल्लाह पूरा यकीन है इस बात पर।